नमस्कार, आप देख रहे हैं Hunkar 24x7 और इस वक्त हम मौजूद हैं बल्लबगढ की subhash colony ward नंबर 40 में। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ के पार्षद पति राकेश गुर्जर जी। इनसे हम बात करेंगे क्षेत्र की समस्याओं को लेकर, राजनीतिक मुद्दों को लेकर। हाँ सर, आपका Hunkar 24x7 में स्वागत है।
Thank you, thank you.
Sir, आपके कार्यकाल का आधा वक्त गुजर चुका है, आपके द्वारा आपके वार्ड में क्या क्या विकास कार्य हुए हैं?
मैं वार्ड नंबर 40 के विकास के बारे में बताऊं आप है तो वार्ड नंबर 40 में जितना भी विकास हुआ है हमारी मिसेज सविता तंवर पार्षद बनने के बाद हुआ है।
जी जी जी
ये वार्ड विकासहीन था, इसमें विकास के नाम पर कुछ भी नहीं हुआ था। आप सीवर लाइन की बात करें, रोड की बात करें, पानी की लाइन की बात करें, जो मूलभूत सब सुविधा होती हैं वे हमारे यहाँ पर नहीं थी। वे हमारे पार्षद बनने के बाद ही यहाँ विकास चालू हुआ।
जी सर, जैसे कि आपने कहा कि आपसे पहले यहाँ पे विकास कार्य के नाम पर कुछ भी नहीं था, तो क्या यह कहा जा सकता है कि आपसे पहले जो यहाँ पे पार्षद पति थे तो उनके द्वारा सिर्फ जनता को गुमराह किया गया था विकास के नाम पर?
नहीं, मेरे से पहले भाई यहाँ पार्षद पति नहीं थे, यहाँ कमल यादव जी पार्षद होते थे।
जी
वे भी बड़े सक्रिय और समाज सेवी थे, लेकिन यहाँ की कांग्रेस सरकार होती थी, हम भी काफ़ी उसमें भागदौड़ करते थे।
जी
लेकिन यहाँ का जो जनप्रतिनिधित्व, यहाँ की विधायक शारदा राठौर थी, उन्होंने अपने कार्यकाल में हमें 5-5 साल दो बार उन्होंने लोगों ने टाइम दिया।
जी
पहले 5 साल उन्होंने कहा भाइयों हम पे गांव थे, मैं गांव में चली गई। दूसरी बार लोगों ने मौका दिया तो हमसे वोट तो लेते रहे, लेकिन नगर निगम में तो एक रुपया भी नहीं। आज हमने जब हम काउंसलर बने, जब हमने देखा नगर निगम के तो कोई पास पैसा नहीं था।
जी
जब भी हम लोगों ने रैली करी, बहुत उम्मीद थी जबकि मुख्यमंत्री हुड्डा साहब 20 करोड़ रुपया देंगे, लेकिन वो ग्राउंड में कहीं नहीं लगे, लगे तो बिल्कुल बेकार।
जी
पानी, मेन लड़ाई पानी की थी, पानी की निकासी उन्होंने कभी कोई नहीं बनाई।
जी जी
जब भी हमारे यहाँ कॉलोनी, subhash colony, आदर्श नगर, हरि विहार की यही मांग रहती थी कि यहाँ पानी का एक बड़ा डिस्पोजल बनाया जाए जहाँ के से पानी की बाहर फेंक दिया जाए। वे कहे उस पर बनवा ही नहीं गया। जब यहाँ से बीजेपी की सरकार बनी और हम पार्षद भी नहीं थे, जब यहाँ के विधायक जी ने हमें बुलाया, भाई राकेश ये पानी का समाधान कैसे हो सके, हमने विधायक जी को सलाह दी।
जी
विधायक जी ये हरि विहार के पानी को उल्टे बल्लबगढ की तरफ ले जाते हैं, जबकि फ्लो इधर है, आप एक डिस्पोजल बनाने का काम करें। विधायक जी की बात समझ में आई और उन्होंने हमारी बात पे मोहर लगाया। मैं तो आपके चैनल के माध्यम से विधायक जी का धन्यवाद करता हूँ, यहाँ के यशस्वी मुख्यमंत्री जी उनका धन्यवाद करता हूँ, आदरणीय कृष्णपाल जी का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने जो हमारी 2016 में जब मैं पार्षद भी नहीं था हमें बुलाया था, जो हमने मांगी जो बताई वो सारे की सारी डिमांड मांगी गई और वो पैसा भिजवाए गए, उसी से सारा बल्लबगढ का विकास हुआ है।
जी सर, कहा जाता है कि नगर निगम के पास पैसा नहीं है, जिससे कि ठेकेदार को पैसा समय पर नहीं मिलता है, तो विकास कार्यों में तो के जो काम है उस पर असर दिखाई देता होगा, कमी नज़र आती होगी, क्या कहेंगे इस पर?
नगर निगम की बात है, ये तो सच्चाई है, सभी पता है कि आपसे पहले नगर निगम कभी 100 करोड़ गुड़गांव से उधार ला रही है, कभी कुछ ला रही है, नगर निगम माइनस में घाटे में जा रही है। जितने भी विकास हुए हैं ये आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी के आशीर्वाद से हुए हैं कि उन्होंने जो बल्लबगढ की डिमांड मांगी वे सारी ही मुख्यमंत्री सीएम अनाउंसमेंट से काम हुए हैं। बल्लबगढ से तो नगर निगम से तो पहले तो कोई ठेकेदार टेंडर नहीं ले, टेंडर ले तो आप पैसा नहीं मिले, नगर निगम में कोई बजट ही नहीं है, कोई पैसा ही नहीं है। मतलब 4-4 5-5 साल हो गए नगर निगम से पैसा मिले हुए। जो जर्नल के काम होते हैं कोई लेता ही नहीं है। अगर कोई अलाउंसमेंट है, कोई कोड है तो ठीक है, नहीं तो धक्का खाती रहती है फाइल।
सर, बात करें साफ़ सफाई की, तो आपके पास साफ़ सफाई के लिए कितने कर्मचारी मिले हुए हैं?
मेरे पास लगभग 50-52 कर्मचारी हैं। मेरा बहुत बड़ा वार्ड है, कच्चा वार्ड था, अभी हमने 9 मेन रोड RMC बनवाए हैं अपने वार्ड में, तो अब तो थोड़ी साफ़ सफाई हो रही है। लेकिन समस्या क्या है कि सफाई कर्मचारी 50 हैं लगभग, वे सही काम नहीं करते, नहीं 50 से भी काफ़ी हद तक सफाई का समाधान हो सकता था। लेकिन मैं तो यहाँ के विधायक जी का धन्यवाद करता हूँ कि हमारी उन्होंने एक बात बहुत बड़ी पर मोहर लगाई, एक हमारे वार्ड में नाली रहित वार्ड है, इस वार्ड में कहीं भी कोई नाली नहीं है।
जी
जब नाली नहीं है तो सफाई का भी बस मेन मेन रोडन का काम है। अब मेरे वार्ड में इतनी गंदगी नहीं है जो पहले कूड़े के ढेर होते थे, और कूड़े भी हमारी इको ग्रीन कंपनी है, एक घर घर से उठा रही है, पहले से बहुत अच्छी है।
जी
और सफाई कर्मचारी भी कर रहे हैं, हम भी काफ़ी कोशिश करते हैं कि भाई कर्मचारी सफाई करें।
जी। सर, आपके वार्ड में एक ऐसी मुख्य रूप से कौन सी समस्या है जिसका समाधान आपने किया है?
मेरे वार्ड में सबसे बड़ी समस्या पानी की निकासी की थी, जो यहाँ कम से कम 4 जोड़ 5-5 फुट पानी भरे रहते थे, और पहले प्रशासन भी और नेता उन पर उसका कोई समाधान नहीं था।
जी
सबसे बड़ी जो समस्या का समाधान हुआ पानी की निकासी का है।
जी
एक यहाँ सबसे बड़ा डिस्पोजल, मेरे जो मैं बैठा हूँ मेरे पीठ के पीछे को थोड़ी दूर में बहुत बड़ा डिस्पोजल, फरीदाबाद का सबसे बड़ा डिस्पोजल कहूँ मैं, और सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी से जो चलते रहते हुए साफ हो जाए ऐसा डिस्पोजल बना है, हमारे वार्ड के लिए सबसे बड़ा काम था।
जी। सर, बात करें यहाँ के विधायक की, तो उनका सपोर्ट आपको कितना मिलता है?
विधायक जी का पूरा सपोर्ट मिलता है।
जी
मैं तो ये कहूँ विधायक जी जितने भी काम ज़्यादा सबसे ज़्यादा हम अगर श्रेय देना चाहें तो विधायक जी को देना चाहते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा काउंसलर का पहला सीढ़ी विधायक ही है।
जी
अगर विधायक और काउंसलर का तालमेल ठीक नहीं होगा तो कोई भी पार्षद काम नहीं करवा पाएगा।
जी
तो मैं तो सबसे बड़ी बात तो विधायक, अगर हमने किसी भी काम के लिए कहे तो विधायक ने कभी भी कोई मना नहीं करी, हमने सारे काम विधायक जी करवाते हैं।
जी।
सर, बात करें सांसद जी की, जो यहाँ के सांसद हैं, तो उनके द्वारा आपके वार्ड में मुख्य रूप से क्या क्या कार्य हुए हैं?
मेरे वार्ड में थोड़ा सा सेक्टर का एरिया आता है, उसमें हमारा नगर निगम का फंड नहीं लग सकता, तो सेक्टर हुड्डा की भी कहूँ नगर निगम से भी बुरी हालत है, वहाँ भी कोई फंड नहीं है। हाँ, मंत्री जी से जब भी हमने 2-3 बार, 30 बार मुझे 20-20 लाख रुपया दे दी हैं, तो मैंने वहाँ सेक्टर 62 में पार्किंग भी बनवाई है, एक और रोड बनवाई है, एक और थोड़ी सी गली में हमारे पानी की लाइन नहीं थी, उनमें पानी की लाइन भी दी है, गिरवाई है। और अभी जो है इलेक्शन होने से पहले भी हमें 35-40 लाख रुपए मंत्री जी ने दिए हैं, वे भी अभी जल्दी आ जाएंगे। मंत्री जी से भी जब भी हम पैसा मांगते हैं वे भी देते हैं, सपोर्ट करते हैं।
जी सर, आपका आधा कार्यकाल गुजर चुका है, आधा कार्यकाल रह चुका है। ऐसी सबसे बड़ी समस्या कौन सी है जिसका समाधान होना भी बाकी है आपके कार्यकाल में?
मेरे कार्यकाल में जो मूलभूत समस्या है बिजली की, पानी की, सीवर की, रोड की, पानी की लाइन की, वे लगभग समाप्त हो जाएंगी। अभी आधी समस्या से हमने 60% से मुक्ति पा ली है। जो बड़े बड़े काम है वे हो गए हैं, अभी छोटे छोटे कुछ पाइपलाइन में कुछ हो रहे हैं।
जी।
लेकिन हमारे वार्ड की दो बहुत बड़ी समस्या हैं, उनमें हमारी लड़ाई बरकरार है। एक तो हमारी जब हमने शुरू में ही यहाँ CL अलाउंसमेंट करवाई थी, हमने एक अंडरपास मांगा था जो मेरे वार्डों को दोनों जोड़ता है, या रेलवे ट्रैक है, उस पर रोज़ एक आदमी मरता है।
जी।
और जब मुख्यमंत्री जी उस CL अलाउंसमेंट में मान भी गए थे हमारी डिमांड को, लेकिन वो सिरे नहीं चढ़ पाई।
जी।
एक तो उस पर हमारा फोकस है। दूसरा, ये हमारे अज्जी कॉलोनी से मेरा लगभग यहाँ से 2.5-3 किलोमीटर दूर से वार्ड चालू हो जाता है, और पूरे वार्ड में कोई पार्क नहीं है, कोई स्कूल नहीं है, कोई शमशान घाट नहीं है और कोई हॉस्पिटल नहीं है, एक छोटी सी डिस्पेंसरी है।
जी।
इनमें बनवाने के लिए सबसे पहले ज़मीन चाहिए। तो यहाँ सेक्टर तो है नहीं, प्राइवेट डीलरों ने काटी हुई कॉलोनी है लगभग 30 साल पुरानी।
जी।
कोई भी जगह ऐसी नहीं छोड़ी है डीलरों ने एक जिस पे हम विकास करवा सकें। जो या कोई MCF land है, मेरे वार्ड में कोई MCF ज़मीन नहीं है। इससे कोई हम जो कोई सामुदायिक सेंटर बनवा सकें या कोई स्कूल बनवा सकें या कोई पार्क बनवा सकें या कोई और कुछ बनवा सकें या सामुदायिक भवन बनवा सकें।
जी।
सरकारी ज़मीन के लिए यहाँ 3-4 किला पड़े हैं। कई बार बात हुई है आपके मुख्यमंत्री जी और विधायक जी से, मैं आपके चैनल से माध्यम करूँगा कि लोगों की पीड़ा को देखते हुए, लोगों की ज़रूरत देखते हुए, तो एक थोड़ी सी यहाँ 2-3 किला ज़मीन अखबार करवाने का भी काम करें, ऐसी मैं आपके चैनल के माध्यम से प्रार्थना करूँगा।
जी। हाँ सर, जैसे कि आपने बताया कि आपके बचे हुए कार्यकाल में स्कूलों को लेके, पार्कों को लेके, शमशान घाट को लेके जो समस्याएं हैं आप उनको लेकर बात करेंगे, लेकिन आधा कार्यकाल आपका बीत चुका है, आधा रह चुका है, लेकिन अभी बहानेबाजी है ये नहीं चलेगी। हालांकि मुख्यमंत्री आपकी पार्टी के, सांसद आपकी पार्टी के, जो विधायक है वो भी आपकी पार्टी के, उसके बावजूद भी ये समस्याएं बनी हुई हैं। तो क्या आप जो जनता को एक भरोसा दिला रहे हैं कि आने बचा हुआ जो कार्यकाल है उसमें इन समस्याओं का समाधान होगा, तो क्या आप जनता के भरोसे पे खरे उतर पाएंगे?
हम पूरी उम्मीद और आशा है कि हम जनता की भरोसे पर खरा उतरेंगे, क्योंकि जो हमारा कार्यकाल 2.5 साल का बीत गया वह तो हमारा सीवर पानी का ही रहा मेन, और अभी चल रहा है, सारा हो जाएगा।
जी
अभी अगर हमारे विधायक जी और सीएम साहब नहीं सुनते तो हमारी जो हम पार्षद भी नहीं थे, जब उन्होंने हमारी बात मान ली, अब तो उस बात को थोड़ा प्रेस करना है कि जो हमारी दो मेन समस्या मैंने आपके चैनल के माध्यम से बताई, मुझे पूरा विश्वास है कि हम जनता की बात पर खरा उतरेंगे और यहाँ के मुख्यमंत्री जी और विधायक जी उस ज़रूर उस बात पर प्रकाश डालेंगे, लोगों का काम करवाएंगे।
जी सर, चलते चलते आपसे आखिरी सवाल, विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं और आपकी तरफ से क्या तैयारियां चल रही हैं विधानसभा चुनावों को लेकर?
तैयारी के बारे में मैं बताऊं, कभी हमने विधानसभा से पहले लोकसभा भी लड़ा है और हम ये लोकतंत्र के सबसे पहली सीढ़ी हैं कि सबसे ज़्यादा लोगों से जुड़े हुए हैं।
जी
विधायक जी को ज़्यादा यहाँ करने की ज़रूरत नहीं है, उसके हम सिपाही के रूप में हैं, हमें सारे हर बूथ पे हर घर से जुड़े हुए हैं।
जी
तो विधायक जी को यहाँ से सबसे ज़्यादा हरियाणा में पहले भी उनका तीसरा चौथा स्थान रहा वोट एंड परसेंट, आपके टॉप हरियाणा नंबर 1 पे जीत करके दिखाएंगे। हम उनके सिपाही हैं, उनके लिए काम करेंगे तन मन धन से, कोई इस बात में कोई बात ही नहीं कैसी भी, और वह अच्छे वोटों से उन्हें विजय बनाएंगे।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने Hunkar 24x7 को अपना कीमती टाइम दिया।
धन्यवाद, thank you, thank you.
हमने यहाँ के पार्षद पति राकेश गुर्जर जी से क्षेत्र की समस्याओं को लेकर बात की, राजनीतिक मुद्दों को लेकर बात की, तो उनका यही कहना है कि उनसे पहले जो यहाँ के जो पार्षद थे उनके द्वारा उनके वार्ड में कुछ भी विकास कार्य नहीं हुए हैं, लेकिन उनके जो पार्षद पति होने के बाद यहाँ पे क्षेत्र में बहुत से विकास कार्य हुए और आने वाले समय में वो स्कूल को लेकर, पार्कों को लेकर, शमशान घाट को लेकर काम करेंगे और वो जनता को उन्होंने एक जो भरोसा दिखाया है इन चीज़ों को लेकर उन पर खरा उतरेंगे और आने वाले समय में वो बहुत से विकास कार्य करेंगे। फिलहाल आप बने रहिए Hunkar 24x7 के साथ। मैं रेनू चौहान, धन्यवाद।